Hello everyone, welcome back to our channel future study. ये वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है DU SOL Regular NCWEB college student की, जो कि सेमेस्टर फोर के एंड BA Program है, जो आपका एजुकेशन सब्जेक्ट है। इसके Important Question With Answer आपको बताने जा रहे हैं इस वीडियो में। और ये क्लासेस हमारी जो इलेवन क्लासेस है, चैप्टर सेकंड के हमने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर लिए। इससे पहले की बाकी की वीडियो आपने नहीं देखी तो देख लीजिएगा, सभी वीडियो आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट होने जा रही है। तो ये क्लासेस इलेवन में जो हमने आपको क्वेश्चन का आंसर बताएंगे, देखिए क्वेश्चन क्या है। नोट्स लेने के चरण और नोट्स लेने पर सामान्य सुझाव का उल्लेख कीजिए। तो ये क्वेश्चन आपके सामने है, इसका आंसर हम आपको इस वीडियो में कंप्लीट बताने जा रहे हैं। तो नोट्स लेने के चरण, तो चरण क्या है, तो फर्स्ट पॉइंट आप यहाँ देख सकते हैं, सक्रिय सुनना। व्याख्याता जो कुछ भी कहता है उसे केवल लिखने के बजाय जो कहा जा रहा है उसे पर ध्यान दे और उसे अपने अनुभवों पर लागू करे। मतलब कि देखो, कोई भी टीचर आपको कुछ भी बता रहा है, किसी चीज़ की व्याख्या कर रहा है, तो उसको आप लिखने की जगह, मतलब लिखने की बजाय आपको उसको सुनने में ध्यान देना चाहिए कि आप उसे अच्छी तरह से सुने और समझे और अपने अनुभवों पर उसे लागू करें। सेकंड पॉइंट है इसका, पूर्ण ज्ञान से जुड़ना। पिछले ज्ञान से जुड़ना आपको जानकारी को अपने शब्दों में रखने में समझ बनाता है कि मतलब जो भी आपके सामने पिछले ज्ञान है, मतलब पुराने ज्ञान हो गए, उन सभी से आप जुड़े रहेंगे तो जो आपके शब्द है, आपकी जानकारी उसमें समक्ष बनाएगा, आपको अच्छी तरह से जानकारी प्राप्त होगा। थर्ड पॉइंट है महत्वपूर्ण संकेतों को पहचानना, कि जो इम्पोर्टेंट पॉइंट होते हैं, संकेत होते हैं, उन सभी को आपको पहचानने आना चाहिए। व्याख्याता पारंपरिक संकेतों की आपूर्ति करते हैं, जैसे मौखिक जोर, विराम, हाव भाव और एक विचार पर खर्च किए गए समय की मात्रा, जो सबसे महत्वपूर्ण शिक्षण सामग्री की पहचान करती है। मतलब कि जो पारंपरिक संकेत कैसे होते हैं, जैसे कि कुछ मौखिक जो मुंह के जरिए आपको संकेत दिया जाता है, हाव भाव मतलब हाथ पैर हिला के चला के, आंखों के जरिए जो आपके विचार होते हैं, उन सब के द्वारा आपको जो संकेत दिए जाते हैं, जो आपके समय की मात्रा के अनुसार इन सभी को आपकी जो शिक्षण सामग्री की पहचान करनी होती है और इस आप सबको आना चाहिए, संकेतों की पहचान करनी चाहिए, ठीक है। फोर पॉइंट है मुख्य विचारों और रिकॉर्ड करना, कि जो भी मुख्य विचार होते हैं उन सभी को आपको रिकॉर्ड करना चाहिए, कि लिखना चाहिए। प्रमुख अवधारणाओं को सुनना और कैप्चर करने और प्रासंगिकता उदाहरणों को सुनने के बीच संतुलन बनाना, कि मतलब जो भी आपको कुछ उदाहरण दिए जाते हैं, कुछ प्रासंगिकता की जाती है, उदाहरणें होती हैं, उन सबको आपको सुनना होता है, उन दोनों के बीच संतुलन बनाए रखना चाहिए और प्लस आपको उन्हें लिखना भी चाहिए, रिकॉर्ड करना चाहिए, ठीक है। फाइव पॉइंट है समीक्षा और संशोधित करना। सामग्री को फिर से देखना, उसे रेखांकित करना और नोट्स को फिर से कॉपी करना और संशोधित करना। अपने, आपने जो सीखा है उसे याद रखने में आपकी सहायता करने के सभी तरीके हैं। तो देखो, समीक्षा करना, संशोधित करना क्या होता है, जो भी सामग्री होती है आप उसमें लिखते हैं, कुछ भी नोट्स आपने किया, कॉपी में आपने लिखा, उसमें संशोधन करना चाहिए। घर में जाके आपको उसको एक अच्छी कॉपी में आपको उसे लिखना चाहिए, जो भी आपने मिस्टेक की उन सबको सही करना चाहिए, सही तरीके से आपको लिखना चाहिए, जिसके आपसे सहायता होगी और आपको याद होगा, आपको समझने में मदद मिलेगी, ठीक है। तो ये तो इसके चरण है, फाइव पॉइंट है। देखिए, नोट लेने पर सामान्य सुझाव, तो आपको जो यहाँ नोट्स होगा, तो नोट्स मतलब आपको जो आप कॉपी में लिखते हैं नोट्स वो वाला, ठीक है। तो उसके सामान्य जो सुझाव क्या-क्या हो सकते हैं, तो यहाँ देखिए यहाँ सौ हट गया है, तो हम आपको पहले ही बता दें। आप चाहे तो भी नोट्स लेने का तरीका चुने। नो नोट लेना एक बुनियादी आदत है जो आपकी सभी स्थितियों और पाठ्यक्रमों के लिए विकसित करनी चाहिए। तो जो सभी व्यक्ति को नोट्स लेने चाहिए कि बुना-, बुनियादी जो आदत होती है, आप सभी की स्थिति होती है और सभी जो भी स्टूडेंट पढ़ते हैं सबको नोट्स लिखने चाहिए। तो फर्स्ट पॉइंट इसका देखिए, नोट्स लेने के लिए तैयार रहे, मतलब सबसे पहले तो आपको तैयार रहना चाहिए हमेशा कि हमें नोट्स लेना है। सुनिश्चित करें कि आपके पास काम करने के लिए सभी आवश्यक उपकरण है, मतलब काम करने के लिए सभी उपकरण, मतलब आपके कॉपी पेन सभी आपके पास मौजूद हो। नोट पैड का उपयोग करते समय सुनिश्चित करें कि उसके पास पर्याप्त कागज है। उसकी इसके अलावा सुनिश्चित करें कि आपका पेन साथ ही एक बैक ऑफ और संभव एक अलग रंग की स्याही वाला पेन जोड़ देने के लिए उपयोग किए गए जाए। यदि आप लैपटॉप पर नोट ले रहे हैं तो सुनिश्चित करें कि आपके लैपटॉप की बैटरी चार्ज है। वे प्रोग्राम या एप्लीकेशन चुनें जो आपकी नोट्स लेने की शैली के लिए सबसे अच्छा काम करता है। तो इसमें देखो, सबसे पहले आपको इस पॉइंट के अंदर क्या है कि नोट्स लेने के लिए आपको तैयार रहना चाहिए, चाहे आप उस कॉपी में ले या लैपटॉप में ले। अगर आप कॉपी में नोट्स लिखते हैं तो आपको अपने पेन की देखनी होगी, आपको दो कलर के पेन का यूज करना होता है, ब्लैक रेड जो भी आपको ब्लैक ब्लू कर सकते हो, उनको देखना चाहिए कि वो पेन ख़राब नहीं हो, आपके कॉपी अच्छी तरह से हो। अगर आप लैपटॉप में लिखना चाहते हैं तो लैपटॉप के ये देखना चाहिए कि उसकी बैटरी चार्ज होगी और कुछ अच्छा एप्लीकेशन का आपको यूज करना चाहिए जिसमें आपके नोट्स सुरक्षित रखे जाए। तो यही फर्स्ट पॉइंट का मतलब है। एंड सेकंड पॉइंट इसका देखते हैं, लिखते समय कागज़ के एक तरफ का प्रयोग करें, मतलब कागज़ के एक तरफ का, आपको एक पेज में दो साइड होते हैं ना, तो एक ही साइड का प्रयोग करें, नेक्स्ट पेज पर आपको शुरू करना नोट्स, ठीक है। यह आपको अपने पाठन नोट्स को अपने कक्षा नोट्स के साथ संयोजन कर, संयोजित करने की अनुमति देता है, देगा। तो आपको समझ में आया कि लिखते समय सिर्फ एक ही साइड का पेज का प्रयोग करना चाहिए एंड सेकंड पेज का नहीं करना चाहिए, जिससे कि आपके जो पाठन मतलब आप, जब आप पढ़ेंगे ना तो उसको अच्छी तरह से आपको समझ में आएगा और नोट्स आपको दिखेगा क्लीन।
थर्ड पॉइंट है, प्रत्येक पृष्ठ के शीर्ष पर सभी नोट्स को लेबल, संख्या और दिनांक दे। ये आपको संगठित कर, रखने में मदद करेगा कि मतलब कि जो पेज नंबर आपको लिखना चाहिए, दिनांक मतलब कि जो डेट लिखनी चाहिए कि किस दिन का ये नोट्स आप तैयार किए हैं और दिन क्या है, आपका पेज नंबर क्या है, जो कि आपको मदद करेगा काफ़ी ज़्यादा। फोर पॉइंट इसका देख सकते हैं, लैपटॉप का उपयोग करते समय इसे इस तरह रखें कि आपकी प्रशिक्षक और व्हाट्सएप बोर्ड को सीधे अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सके। ये प्रशिक्षक को अपनी नज़र के दायरे में रखे, रखेगा। भले ही आपको समय समय पर अपनी स्क्रीन पर नज़र डालनी पड़े। सुनिश्चित करें कि आपका ध्यान आपके लैपटॉप के बजाय प्रशिक्षक पर बना रहे। मतलब कि जो लैपटॉप होता है, जैसे कि आप अपने सामने लैपटॉप रखें प्लस सामने जो टीचर पढ़ा रहा है उस पर आपका ध्यान होना चाहिए, उनके बोर्ड पर ध्यान होना चाहिए। लैपटॉप को इस तरीके से आपको रखना होगा कि दोनों पर आपका ध्यान आकर्षित हो। ये नहीं कि सिर्फ आप लैपटॉप में देखे जाए और टीचर जो बता रहा है आपको समझ में कुछ ना आए, ठीक है। जो इसका फाइव पॉइंट है, कोशिश करें कि कही गई हर बात को नोट ले ना करें। मतलब कि कोशिश ये करना है कि सभी बातों को आपको नहीं लिखना, नोट्स नहीं करना है, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट होते हैं सिर्फ उन्हीं को लिखना है, इसके अलावा जो फालतू की बातें होती है वो कुछ नहीं लिखना है। देखिए, प्रमुख विचारों के लिए अपना ध्यान रखें और उन्हें संक्षेप में लिखें। सुनिश्चित करें कि आप प्रशिक्षक के जोर के संकेतों को पहचान सकते हैं और उन सभी विचारों को की गई वर्ड्स पर ध्यान दे सकते हैं जिन पर प्रशिक्षक जोर देता है। मतलब कि जो वर्ड आपको प्रशिक्षक मतलब टीचर जोर दे रहा है सिर्फ उसी वर्डों को आपको लिखना चाहिए और उसके अलावा जो फालतू के होते हैं तो उन सबको नहीं लिखना चाहिए, ठीक है, कोशिश करना चाहिए। सिक्स पॉइंट है, प्रशिक्षक द्वारा बोर्ड पर जो कुछ भी लिखा है उसे कॉपी करें, यह लगभग निश्चित रूप से महत्वपूर्ण है। जो एक टीचर ने बोर्ड पर जो कुछ भी लिखा है सभी को आपको कॉपी करना चाहिए और ये आपके लिए लगभग निश्चित रूप से महत्वपूर्ण होता है, ज़्यादातर महत्वपूर्ण है, ठीक है। सेवन पॉइंट है, सुनिश्चित करें कि विचारों के बीच पर्याप्त जगह हो, यह आपको बाद में और नोट्स जोड़ने की अनुमति दे। मतलब कि जब आप कॉपी में लिखते हैं तो सुनिश्चित ये करना है कि आपको कम से कम गैप दे के लिखना है, एक लाइन छोड़ के लिखना है, जिसकी वजह से अगर आप कुछ भूल भी जाते हैं तो बाद में उसमें नोट्स में आप जोड़ सकते हैं उस वर्ड को। जो इसका एट पॉइंट है, संकेत और संक्षिप्त अक्षरों का प्रयोग करें। यह आप पर निर्भर करता है कि आप किसे चुनते हैं, लेकिन सुसंगत रहे ताकि जब आप अपने नोट्स को दोबारा देखें तो आपको ठीक से पता चल जाए कि ए टी टी से आपका क्या मतलब है। मतलब कि आपको संकेत जो होते हैं उनका संक्षिप्त जो वितरण आप करते हैं लिखते हैं उनको आपको समझ में आना चाहिए कि आप दोबारा जब देखें तो जो आपने शब्द लिखा जो वर्ड लिखा है उसको आपको देख के समझ में आ जाए कि आपने इसका मतलब क्या है। कुछ भी आपने जो लिखा है, एग्जाम्पल के लिए यहाँ देखिए ए टी टी लिखा है तो इसका मतलब क्या होगा तो आपको समझ में आना चाहिए।
जो इसका नाइन पॉइंट है, व्याख्याता या पाठ्य पुस्तक के लेख क्या कह रहे हैं। इसके अलावा अपने व्यक्तिगत विचारों प्रश्नों को पहचानने के लिए कुछ साधनों का उपयोग करें उन्हें अलग रखें। मतलब कि जो व्याख्याता, मतलब कि एक टीचर आपको किसी चीज़ के बारे में बता रहा है या जो आपकी पुस्तक में लिखा है उसके बारे में आपको जानकारी प्राप्त होनी चाहिए और व्यक्तिगत अपने विचार भी देने चाहिए, प्रश्न भी करने चाहिए, कुछ साधनों का भी प्रयोग करना चाहिए जिससे आपको आपको अलग करे। कुछ छात्र स्याही के विभिन्न रंगों का प्रयोग करते हैं जबकि अन्य अपने स्वयं के विचारों को बॉक्स में या रेखांकित करते हैं। जो कुछ भी आपको सही लगे वही आपको करना चाहिए। तो कुछ अलग-अलग तरीके के पेन का यूज करते हैं, अलग-अलग कलर के, जैसे कुछ हो गया रेड ग्रीन येलो की हेडलाइन बनाते रहते हैं कि जो आपको सही लगे वही करना चाहिए। बॉक्स बना के भी कर सकते हैं कि आपको बाद में समझ आ सके। तो आपका टेन पॉइंट देखिए, जब आप पीछे हो जाते हैं या अपने नोट्स का टैग खो देते हैं तो आपको उपयोग करने के लिए एक प्रतीक बनाए, संकेत को नोट कर ले, कुछ जगह छोड़ दे और इस बात पर ध्यान केंद्रित करें कि शिक्षक अभी क्या कवर करा रहा है। मतलब कि जैसे कि आप नोट्स लिखते समय आपके टीचर आगे चले जाते हैं और आप पीछे रह जाते हैं, कुछ शब्द आपके वर्ड छूट जाते हैं, तो उसकी जगह आपको एक चिन्ह बना देना है कि यहाँ पर ये वर्ड छूटा है, उसका गैप दे के आगे के नोट्स आपको लिखने हैं। और उसके बाद आपको क्या करना है कि जो आपके साथी होते हैं, आपके फ्रेंड हो गए, उनके नोट्स में से देख के आप उस जगह के गैप को आप भर सकते हैं, उसको लिख सकते हैं। ठीक है, तो यही बताया जा रहा है यहाँ पर देखिए। और आप बाद में किसी सहपाठी या व्याख्याता को रिक्त स्थान भरने के लिए कह सकते हैं या आप इसे अपनी पाठ्य पुस्तक में देख सकते हैं। ठीक है, तो आप बाद में उसे देख के भर सकते हैं। इसका इलेवन पॉइंट है, अपने कक्षा में जितनी जल्दी हो सके अपने नोट्स की समीक्षा करें, उसी दिन सबसे अच्छा है। तो मतलब कि अपने नोट्स की समीक्षा करें, समझे कि आपको समझ आ रहा नहीं आ रहा, उसी दिन सबसे अच्छा होता है जिस दिन आपने लिखा है। यही आपके नोट्स को प्रभावी बनाने की कुंजी, आवश्यक अवधारणाओं को इंगित करने और तथ्यों को व्यवस्थित करने के लिए रिकॉल कलम का प्रयोग करें। अपने नोट्स में किसी भी रिक्त स्थान को भरें और जल्दीबाजी में किए गए किसी भी आलेख को साफ करें या फिर से बनाएं। मतलब कुछ भी आपने गलत कर दिया है तो उसको इंगित करते हुए तो आपको उसको मिटा देना चाहिए और उसको दोबारा से उसको खाली स्थान को भरना चाहिए, उसे साफ करके दोबारा से आप बना सकते हैं। ठीक है, एंड इसका लास्ट पॉइंट जो आपका बनता है, कक्षा के मुख्य विचारों का सारांश अपने शब्दों में लिखिए। जानकारी याद रखने के लिए ये प्रक्रिया काफ़ी उपयोगी है। व्याकरण या चर्चा से किसी निष्कर्ष को शामिल करना सुनिश्चित करें। तो मतलब कि जो भी आपका एंड हो गया, आपकी क्लासेस का एंड हो गया, अब उसके बाद आपको क्या करना है कि जो भी कुछ आपने लिखा अपनी अपनी सोच समझ के अनुसार उसका जो लास्ट में जो निष्कर्ष कह सकते हैं उसको आपको लिखना चाहिए अपने शब्दों में कि आपने उस सभी से आपने क्या समझा। जैसे कि क्वेश्चन खत्म हो चुका है, यहाँ पर टोटल ट्वेल्व पॉइंट हमने आपको बताया। अब आप इसके अकॉर्डिंग अपने निष्कर्ष बना सकते हैं कि इसमें हमने क्या क्या पॉइंट सीखा, हमने इसके अंदर क्या क्या पढ़ा, इसके बारे में हमें समझा। तो आप निष्कर्ष में चार से पाँच लाइन लिख सकते हैं। तो यही बताया जा रहा है। फाइनली इस क्वेश्चन का आंसर कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट क्लासेस चाहिए तो कमेंट बॉक्स में मैसेज कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिएगा। Thank you.